हाई गाईज मैसल्फ सीमा शेलजानन थैंक्स तो कम तो मैं चानल साइबेसिक्स प्लस एडवांस इन इस वीडियो आई विल डिसकस एवाउट इवाउट इवोलिशन और पारसिटिजम इन प्लैटी हलमेंथिस बच्चों प्लैटी हलमेंथिस एक ऐसा फाइलम है जिसमें दो हुआ उसी के बारे में हम डिसकस करने वाले हैं इस वीडियो में तो इंट्रोडक्शन और इवोलिशन ऑफ इस स्पेसिफिक पारसिटिक फॉर्म्स का एक एक मिनट का शॉट्स मैंने थोड़ा साब को जानने के लिए कि एक्चली में इवोलिशन और पारसिटिजम क्या होत हुआ है कि लेटी हplease is a diverse फैलं विथ बोथ free-living and parasitic इस्पेसिप लेटी हल में जिसमें free-living और इस पारसिटिक स्पेसिज भी पाय जाते हैं तर्ट ट्रांजीशन टू पारसिटिजम अकर्ड मल्टिपल टाइम से लेके पारसिटिजम में यह बहुत ज्यादा टाइम मल्टिपल टाइमस इस फालम में देखे गए तब जाके कोई भी का इवॉलुशन किसी भी चीज का ऐसे नह लगता है उनमें इवॉलुशन होने में बहुत टाइम लगता है इट टेक्स टाइम दा इवॉलुशन और पारसिटिजम इन प्लैटी हलमेंथिस इन क्रूड क्या क्या इसमें पाय जाते हैं तो फ्लैट वर्म का नाम तो आपने सुनाई होगा लाइक टेप वर्म्स लिवर इस समय इन और्गेनिजम्स में इवॉलुशन देखा गया इवॉलुशन और पारसिटिजम इज अ कंप्लैक्स प्रोसेस इंफ्लूएंस्ट बाई वेरियस फैक्टर्स यह कंप्लैक्स प्रोसेस होता है जिसमें बहुत से फैक्टर्स काम करते हैं जैसे कि एकोलोजिकल वह चेंज होते गए तो उनको मजबूर किया कि वह फ्री लिविंग से शिफ्ट होके पारसिटिक फ़र में आ जाए कुछ होस्ट पारसाइट इंटरेक्शन भी इस फैक्टर काम किये और कुछ जेनेटिक चेंज भी इसमें काम किये तो यह चोटा सा इंट्रोड़क्शन हो ट्रांजिशन टू पारसिटिजम अकर्ड मल्टिपल ताइम्स यह जो ट्रांजिशन है वह बहुत ताइम देखा गया इस फाइलम में दा इवलूशन ऑपारसिटिजम इन प्लेट हैलमें इंक्लूट फ्लेट वर्म टेप वर्म लिवर फ्लुक एट्सेटर किन-किन और्ग अब इवलुशन ऑफ इससपेषिक परासिटिच फॉरूम स इवलूशन ऑफ स्पेशफिक पारसिट्रिट कौन सा इपको सिस्टोर जिसमें टेप वर्म आते हैं और दूसरा ट्रीमेटोर जिसमें फ्लू काते हैं ठीक है तो सिस्टोर्ट में क्या होता है तो तो दीज पारसाइट्स लॉस्ट डियर डाजेस्टिव ट्रेक्ट यह जो पारसाइट थे उन्होंने क्या किया तो अपना डाजेस्टिव ट्रेक्ट का लॉस कर दिया रिलाइंग ऑन देर होस्ट न्यूट्रेंट होस्ट जो न्यूट्रेंट लेते थे उसी पर यह विश्वा क्या काम है, तो for attachment to the host intestine इन्हें host body के अंदर रहना होता है किसी भी parasite को तो host body में कैसे यह सर्वाइक हो रहें है, तो इस intestine के साथ attachment के लिए इन्होंने क्या क्या hooks और सकर्स का formation कर लिया ताकि अच्छे से intestine के wall को पकड़के attach हो सके, और जो host फूड लेते थे निट्रेंट लेते थे उन्हीं पर ये विश्वास करके अपना डाजेस्टिव ट्रक्ट का लॉस कर दिये ठीक है किन्होंने क्या टेप वर में बचों होस्ट आप अपने अपनी बॉड़ी को मान सकते हैं और पारासाइट मींस एक टेररिस्ट के तरह काम करत बस डिफरेंस सिर्फ इतना है जो टेररिस्ट है वह आपको आउटर साइट से अटक करते हैं और यह जो है पारसाइट वह आपके बॉड़ी के अंदर जाके धीरे-धीरे ऐसा नहीं है कि एक ही बार आपको गोली मार के खतम कर देंगे नहीं ऐसा है कि वह धीरे-धीरे आप पर अपना इफेक्ट डालता है यह लीथल भी हो सकता है और लीथल नहीं भी हो सकता है यह एक एनलोजी हुआ ठीक है दूसरा एक्जामपल हम देखेंगे किसका ट्रीमेटोड्स का ट्रीमेटोड्स के अंतरगत कौन-कौन से और्गिनिजम आते हैं तो जेनरली फ्लूक्स काफेन हेव कोंपलेक्स लाइफ साइकल्स इंकलूड़िन्ग मल्टीपल हो फुस्ट फ्लूक Also воздуes के पास कॉंप्लेक्स लाइफ तो यह दो एक्जाम्पल मेने छोटा सा बता है किसके बारे में इवोल्यूशन ओफ इस स्पेसिफिक पारसिटिक फॉर्म सिस्टोड में क्या हुआ तो यह जो पारसाइट थे उन्होंने अपना डाजेस्टिव ट्रैक्ट का लॉस कर लिया और यह जो होस्ट बॉडी के अंद इंटिस्टैन के साथ एटेज़ रह सकें दूसरा ट्रीमेटोर में क्या हो गया फ्लूक्स हो आ गया जो फ्लूक्स क्या करते थे कॉम्प्लेक्स लाइफ साइकल इनके अंतरगत पाया जाता था ताकि यह मल्टिपल होस्ट बॉडी के अंदर सर्वाइब कर सकें और इन्हों आफ स्पेसिफिक पारासिटिक फ़र्म यहां से आप स्क्रिंशॉट भी ले सकते हैं अब आये नेक्स लाइट पर कुछ और चेंजेज हम देखेंगे फ्री लिविंग एंसेस्टर्स मिंस इनके जो पूर्वस थे वो कैसे थे फ्री लिविंग थे फ्लैटे हलमेंथिस इव हानल का बॉडि कासा होता था सिमपल होता था और फ्लैटेंड होते यह कुछ दिगराम मैंने में प्लैटि हलमेंथिस में जो जो आर्गनिजम आते हैं उनका प्लम से लिजाज ड्यागरम हाते हैं क्योंकि आपको पता है मेरें किसी भी कौंटेंट में या पिसी भी वीडिय पर आई है, transition to parasitism, the shift to parasitism involved adaptations such as, यह कुछ adaptations किये, इन्होंने अपने वोड़ी के अंतरगत, कौन-कौन से, reduced complexity, अपने complexity को पहले यह reduce किया, और यह से, ज्यादा complex होगा, तो host body के अंदर survive नहीं कर पाएगा, इसलिए इन्होंने अपने complexity को reduce कर लिया, loss of unnecessary structure, जैसे कि अभी हमने देखा, digestive tract का loss कर लिया, development of specialized structure for attachment and nutrient absorption, जैसे सकर्स का formation कर लिया था, तो यह कुछ adaptations हो गए, transition to parasitism, क्या-क्या, तो reduced complexity, loss of unnecessary structure like digestive system, development of specialized structures for attachment and nutrient absorption, ठीक है, यह diagram plan area, आपको right side show हो रहा है, यह है plan area, यह हुआ liver fluke और यह है taper, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि यह slide भी clear हो गए होगा, अब आए, last slide पे, some other parasitic evolution in platyhelminthus, कुछ और भी evolution देखे गए है platyhelminthus के अंतरगत, कौन-कौन से, co-evolution with host and diversity of parasitic life styles, co-evolution with host, क्या हुआ इस term का मतलब, तो जैसे होस्ट का development होता गया, वैसे वैसे जो parasite है, वो भी co-evolved होते चले गए, कैसे, as parasites evolved, they likely co-evolved with their host species, अगर छोटा से example मैं देना चाहूँ, तो अभी के जो mosquitoes होते हैं, पहले हम कच्छवा जला लेते थे, अगर बती जलाते थे, और मच्छड से बच जाते थे, लेकिन अभी इतना strong mosquito repellent use करने के बावजूद भी आसपास मच्छड भटकते रहते हैं, तो जैसे इसे host ने अपना दिमाग लगाया और अपने आपको इंप्रूब किया, वैसे वैसे जो parasite है, वो भी अपने आपको इंप्रूब करता चला जाता है, आज के डेट में, आप कितना भी mosquito replant जला लेजिए, फिर भी आपको mosquito net का use करना ही पड़ता है, ठीक है, इस co-evolution can lead to integrate relationships with parasitic adaptation to their host defenses, जैसे host अपना defense mechanism use करता है, तो वैसे वैसे यह जो parasite है, वो भी co-evolved होते चले गए, host developing strategies to combat parasitic infection, और host जो है, डेवलप करे, strategy डेवलप किया, ताकि वो combat कर सके किसके साथ parasitic infections के थो, यह हो गया co-evolution with host, उसके बाद फिर क्या आगया, diversity of parasitic life styles, platy helminthis exhibit a wide range of parasitic life cycles, कुछ parasites ऐसे हैं, जिनके एक host नहीं है, intermediate host भी होते हैं, दो तीन host होते हैं, ताकि वो जो ectoparasite पहले थे, वो अब इंडो पारसाइट के फॉर में exist कर सके, तो platy helminthis exhibit a wide range of parasitic life cycles, life styles from ectoparasites that live on the host surface to endoparasites that reside inside the host body, ताकि वो host body के अंदर अराम से endoparasite adaptation के फॉर में करकि survive कर सके, ठीक है, तिये आपको होगे अच्छा से detail explanation किसके बारे में, evolution of parasitism in platy helminthis, तो बचों आप इस तरह देख रहे हैं, flow chart और diagram के help से, बहुत ही simple language में, जितना भी simplest way में मैं आपको समझा सकती हूँ, वो मैं कोशिश करती हूँ आपको explain करने की, ताकि आपको language problem नहीं हो, क्योंकि आप science के strength है, तो अच्छे से smart तरीके से अपने answers को explain कर सकी है, और concept gain कर सकी है, तो अगर इस तरह से आपको मेरा ये पढ़ाने का तरीका या explanation पसंद आता हो, बचों एक feedback जरूर दिया कीजिए, अपने दोस्तों में भी share कीजिए, और कुछ भी suggestion देना हो, तो comment section में जरूर बताईएगा, जैसे एक बच्ची का भी comment आया था कि मैम ये evolution of specific parasitic forms थोड़ा उसका speed fast है, तो बच्चों shots जो होता है वो सिर्फ term को जानने के लिए होता है, या फिर जब आप detail video अच्छे से सुन लेते हैं, तो आपके revision के लिए होता है, तो वहाँ पर एक minute के अंदर ही कुछ चीजों को explain क सकते हैं, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, thank you